Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं मिधिली साइक्लोन के बारे में। बंगाल की खाड़ी में बना कम दबाव क्षेत्र साइक्लोन का रूप ले रहा है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार इस साइक्लोन का नाम मिधिली रखा गया है। साइक्लोन की अगर बात करें तो साइक्लोन एक ऐसी संरचना है जो गर्म हवा के चारों ओर कम वायुदाब दाब के साथ उत्पन्न होती है। जब एक तरफ से गर्म हवाओं और दूसरी तरफ से ठंडी हवा का मिलाप होता है तो वह एक गोलाकार आंधी का आकार लेने लगती है, इसे ही चक्रवात कहते हैं। मिधिली साइक्लोन की वर्तमान स्थिति की अगर बात करें तो भारत मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार बांग्लादेश के करीब उत्तर पूर्व और उससे सटे उत्तर पश्चिमी बंगाल की खाड़ी के ऊपर बने चक्रवाती तूफान मिधिली अब उत्तर और उत्तर पूर्व की ओर बढ़ गया है। यह 17 नवंबर को भारतीय समय अनुसार दो बजकर तीस मिनट से तीन बजकर तीस मिनट के बीच खेपुपारा के पास बांग्लादेश के तट को पार कर गया था। 17 नवंबर को भारतीय समय अनुसार रात्रि ग्यारह बज के तीस मिनट पर त्रिपुरा और निकटवर्ती बांग्लादेश के ऊपर एक गहरे दबाव में बदल गया और 18 नवंबर को भारतीय समय अनुसार सुबह पाँच बजकर तीस मिनट पर त्रिपुरा और बांग्लादेश के ऊपर एक गहरे दबाव में बदलकर कमजोर पड़ गया। यह अगरतला से लगभग 50 किलोमीटर पूर्व दक्षिण पूर्व और सिलचर से 160 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में बांग्लादेश और मिजोरम से सटा हुआ है। इसके उत्तर पूर्व की ओर बढ़ने और अगले छह घंटों के दौरान दक्षिण असम और इससे सटे मिजोरम और त्रिपुरा पर एक अच्छी तरह से कम दबाव क्षेत्र में बदलकर कमजोर पड़ने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार वहीं एक और ऊपरी हवाओं का चक्रवाती प्रसार दक्षिणी पश्चिमी बंगाल की खाड़ी और उससे सटे श्रीलंका पर लगातार बना हुआ है। इससे जुड़ा चक्रवाती प्रसार निचले स्तरों में त्रिपुरा और उससे सटे बांग्लादेश और मिजोरम पर बने डिप्रेशन से जुड़े चक्रवाती प्रसार तक एक ट्रफ रेखा बनी हुई है। वहीं एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र दक्षिणी अंडमान सागर के निचले और मध्य स्तरों में जारी है। अब हम बात करेंगे कि इस साइक्लोन का असर किन राज्यों पर होगा। आईएमडी के अनुसार भारत के पूर्वी और पूर्वोत्तरी इलाकों में मिधिली साइक्लोन का असर दिखेगा। पश्चिम बंगाल, ओडिशा, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, असम, नागालैंड और मेघालय में साइक्लोन का प्रभाव देखा जाएगा। इसके चलते इन राज्यों में तेज हवा के साथ बारिश होगी। आईएमडी की ओर से जारी बुलेटिन के अनुसार पश्चिम बंगाल के तटीय क्षेत्र में मिधिली का असर सबसे ज्यादा होगा।
इसमें पूर्वी मेदिनीपुर, कोलकाता, हावड़ा, नादिया, पूर्वी बर्धमान, उत्तर और दक्षिण 24 परगना शामिल हैं। इन इलाकों में 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से तेज हवाएं चलेंगी और भारी बारिश भी होगी। साथ ही कई जिलों में हल्की बारिश हो सकती है। इसके अलावा 20 नवंबर तक तमिलनाडु और केरल के कुछ इलाकों में इसके कारण हल्के से मध्यम बारिश हो सकती है। अब हम बात करेंगे कि इस साइक्लोन का नाम कैसे रखा गया है और साइक्लोन के नाम कैसे रखे जाते हैं। साइक्लोन का नाम मिधिली रखा गया है, जो कि मालदीव की ओर से दिया गया था। अरब सागर और बंगाल की खाड़ी के चक्रवातों से प्रभावित देश बारी-बारी से एक क्रम में चक्रवातों के नाम देते हैं। शुरुआत में चक्रवातों के नाम मनमाने ढंग से रखे जाते थे। 1800 के दशक के अंत में चक्रवातों का नाम कैथोलिक संतों के नाम से रखा गया था। उन्नीस सौ तिरपन में चक्रवातों का नाम महिलाओं के नाम पर रखा गया था, क्योंकि जहाज़ों को हमेशा महिला के रूप में देखा जाता था और अक्सर उन्हें महिलाओं के नाम दिए जाते थे। 1979 में पुरुष नामों को पेश किया गया था। वर्तमान में चक्रवातों को व्यवस्थित रूप से नामित किया जाता है। अगर बात करें कि चक्रवातों को नाम कैसे दिए जाते हैं, तो दुनिया भर में किसी भी महासागरीय बेसिन में बनने वाले चक्रवातों का नाम क्षेत्रीय विशिष्ट मौसम विज्ञान केंद्र यानी कि आरएसएमसी और उष्णकटिबंधीय चक्रवात चेतावनी केंद्र अर्थात टीसीडब्ल्यूसी द्वारा दिया गया है। भारत मौसम विज्ञान विभाग सहित दुनिया में कुल छह आरएसएमसी हैं। विश्व मौसम विज्ञान संगठन और एशिया प्रशांत के लिए संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक आयोग 2000 से चक्रवाती तूफानों का नामकरण कर रहा है। भारत मौसम विज्ञान विभाग खाड़ी सहित उत्तर हिंद महासागर में विकसित होने वाले चक्रवातों का नाम रखता है। अब यहाँ पर ये प्रश्न बनता है कि चक्रवातों को नाम क्यों दिया जाता है? चक्रवातों का नाम लोगों को आसानी से पहचानने में मदद करने के लिए रखा गया है, क्योंकि संख्याओं और तकनीकी शब्दों को याद रखना मुश्किल होता है। इसके नाम जोड़ने से मीडिया, वैज्ञानिक समुदाय, आपदा प्रबंधन समुदाय के लिए अलग-अलग चक्रवातों की पहचान करना और उनकी रिपोर्ट करना, चेतावनियों का प्रसार करना, सामुदायिक तैयारियों को बढ़ावा देना और कई चक्रवातों वाले क्षेत्रों में भ्रम को दूर करना आसान हो जाता है। चक्रवातों के नाम रखने के लिए कई दिशा निर्देश भी हैं, जैसे प्रस्तावित नाम राजनीति, राजनीतिक हस्तियों, धार्मिक विश्वासों, संस्कृतियों और लिंग के लिए तटस्थ होने चाहिए।
इसे दुनिया भर के लोगों के किसी भी समूह की भावनाओं को आहत नहीं करना चाहिए। यह कठोर और क्रूर स्वभाव का नहीं होना चाहिए। नाम छोटा, उच्चारण में आसान और किसी भी सदस्य के लिए आपत्तिजनक नहीं होना चाहिए। यह अधिकतम आठ अक्षरों का होना चाहिए और इसके उच्चारण और आवाज के साथ दिया जाना चाहिए। उत्तर हिंद महासागर के ऊपर विकसित हो रहे चक्रवातों के नाम नहीं दोहराए जाएंगे। एक बार उपयोग करने के बाद यह फिर से उपयोग में करना बंद कर दिया जाएगा। इसके साथ ही आज का ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.